नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों अभी जो आपकी Railway NTPC Level 6 का लेवल 6 जो साइको टेस्ट हुआ है और साइको टेस्ट नहीं भी हुआ है, दोनों ही पोस्ट का रिजल्ट जारी किया गया है, यानी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। रिजल्ट तो आ गया है, लेकिन आपके दिमाग में बहुत से प्रश्न है, सवाल है, वो छोड़कर चला गया है। तो उन्हीं सभी सवालों को टटोलते हुए यहाँ पर ये वीडियो आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला है। डाउट कौन से? फर्स्ट थिंग तो रिजल्ट किस प्रकार दिया गया है। काफ़ी कैंडिडेट तो 70 और 30 परसेंटेज वाला फॉर्मूला भी नहीं समझ पा रहे हैं, वो बताऊंगा। सेकंड थिंग, क्या आपकी पोस्ट प्रेफरेंस को ध्यान में रखा रखते हुए रिजल्ट दिया गया है, नहीं दिया गया है। आगे रेलवे की प्रक्रिया क्या रहने वाली है। जहां तक आप लोग स्टूडेंट की मैंने कमेंट पढ़े हैं, काफ़ी 200-300 के आसपास कमेंट पढ़े हैं, काफ़ी स्टूडेंट ने अच्छी राय भी दी है, सजेशन दिए हैं, साथ ही साथ जो नोटिस वगैरह है सारा कुछ एनालिसिस करने के बाद यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ किस टाइप से ये रिजल्ट तैयार किया गया है। फिलहाल बात करें तो 21 आरआरबी में से 18 का आ चुका है, जल्दी 2-3 आरआरबी रह गई है, रांची, मुजफ्फरपुर और गोरखपुर, इनका भी रिजल्ट आ जाएगा लेवल 6 का। आपके डाउट और शंकाएं दूर करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, आज लास्ट डे है टेस्ट बुक पर टीचर्स डे स्पेशल जो 5 से 7 सितंबर वाली सेल है, इस डील को आप ग्रैब कर सकते हो। सबसे कम प्राइस में आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट ज्वाइन करने का अवसर मिल रहा है। यहाँ पर टीटीजी के कूपन कोड यूज़ कर लेना, एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। जो कैंडिडेट मॉक टेस्ट नहीं लगाते हैं, एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट के कारण आपके सवाल मिस हो जाते हैं, तो अभी अच्छी डील चल रही है टेस्ट बुक पर, ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइएगा टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करते हुए। इस डील के तहत सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट इंक्लूड है। ऐसा नहीं आपका एक एग्जाम रेलवे हो गया तो फिर आप क्या करेंगे, एसएससी, बैंकिंग, डिफेंस, सीईटी वगैरह डेली आपको प्रैक्टिस करते रहना है ताकि पढ़ाई में कंटिन्यूटी बनी रहे। तो यहाँ पर 580 प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट है, लाखों कैंडिडेट मॉक टेस्ट लगाते हैं, तो रैंक भी पता चल जाती है एग्जाम की तरह ही सेम डैशबोर्ड और पैटर्न भी रहता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर चेकआउट करना, सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट काफ़ी कम फी में ये Testbook Pass मिल रहा है टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करते हुए। अब देखते हैं रिजल्ट किस प्रकार जारी किया गया है। अब रिजल्ट की बात करें तो जो साइको का टेस्ट हुआ था, साइको का टेस्ट हुआ था लेवल 6 और लेवल 4 की पोस्ट। अब लेवल 4 की एक पोस्ट थी ट्रैफिक असिस्टेंट, इसमें हुआ कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, और लेवल 6 में दो पोस्ट थी जिसमें से एक पोस्ट का साइको का हुआ है यानी स्टेशन मास्टर का। अब जो रिजल्ट जारी किया गया है, क्या ये केवल साइको वाली पोस्ट का किया गया है? नहीं, ये रिजल्ट जारी किया गया है लेवल का, क्योंकि साइको का तो टेस्ट है वो लेवल 4 में भी हुआ है। लेवल 4 सिलीगुड़ी में थी वैकेंसी और कोलकाता में थी वैकेंसी, दोनों का रिजल्ट आ चुका है लेवल 6 का, लेकिन 4 का नहीं आया है। तो यहाँ पर जो रिजल्ट देखने को मिला है, रेलवे किस प्रकार रिजल्ट जारी करेगा, तो सबसे पहले लेवल 6 का जारी किया, तो लेवल वाइज ये रिजल्ट जारी होने की आशंका है, क्योंकि यदि साइको के बेस पर करता तो लेवल 4 का भी हो जाता।
और कमर्शियल अप्रेंटिस का नहीं होता इसके अकॉर्डिंग, लेकिन कमर्शियल अप्रेंटिस का हुआ है। कमर्शियल अप्रेंटिस में डायरेक्ट कैंडिडेट जितनी पोस्ट थी उतने अकॉर्डिंग पास किए गए। पहले कुछ आठ गुना वगैरह का तो आया नहीं था, क्योंकि कमर्शियल अप्रेंटिस में न तो आपके स्किल टेस्ट था यानी टाइपिंग टेस्ट था, न ही साइको टेस्ट है। तो केवल और केवल लेवल छः है, इसका रिजल्ट फिलहाल जारी किया गया है। लेवल छः में दो पोस्ट है, कमर्शियल अप्रेंटिस और स्टेशन मास्टर, दोनों का रिजल्ट आ चुका है। और मैं आपको बता दूं, ऐसा कोई भी कैंडिडेट नहीं है जिनका दोनों ही पोस्ट में सिलेक्शन हुआ है, केवल एक पोस्ट में उनका सिलेक्शन हुआ है। अब आप कहेंगे वो कौन सी पोस्ट कैसे उन्होंने तय की है कि उनको कमर्शियल अप्रेंटिस देनी या फिर स्टेशन मास्टर देनी, तो उसके लिए मैं आपको नोटिस में ले चलता। ये एग्जाम्पल के रूप में मैंने भोपाल का रिजल्ट खोला है, पे लेवल छः। तो इसमें आप देखिएगा दो तीन पॉइंट है, शुरुआत का ध्यान से पढ़ना है, किस प्रकार रिजल्ट इन्होंने जारी किया है वो देखते हैं। Candidate bearing the roll numbers listed herein under have been provisionally shortlisted candidate document verification. Next देखिएगा for the post notified in pay level छः, यानी जो कैंडिडेट यहाँ पर शॉर्टलिस्ट हुए हैं, ध्यान रखना पे लेवल छः की पोस्ट के लिए इनका डीवी हो रहा है। ऐसा नहीं कि इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अदर जितने भी पोस्ट है पे लेवल फाइव थ्री टू उनका भी कंसिडर हो रहा साथ साथ में। देखेंगे तो केवल और केवल पे लेवल छः पोस्ट हेतु उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है। अब हो सकता है कि जो कैंडिडेट पे लेवल छः की जो पोस्ट है उस पर मेडिकल क्वालिफाई नहीं करें तो फिर वो नेक्स्ट, इसलिए तो एक साथ रिजल्ट ये नहीं दे रहे हैं, उन कैंडिडेट को मौका देना चाहते हैं कि वो कैंडिडेट बाहर ना हो मेडिकल के कारण, इसलिए बाकी पोस्टों का रिजल्ट अभी तक नहीं आ रहा है। लेवल फाइव थ्री टू हो गया, फोर हो गया, नहीं तो फोर का भी दे देते ना, साइको उसमें भी है। तो हो सकता है जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसके बाद मेडिकल होगा, वो दोनों ही काम में ले लें, दोबारा उसका डीवी और मेडिकल नहीं होगा। ये थोड़ा थोड़ा क्या पूरा भी संभावना है, दोबारा नहीं होगा। एक बार ही जो सेम रेलवे के द्वारा हो जाता है दोबारा क्यों करें। Based on their score in second stage CBT, क्योंकि आपका जो स्टेशन मास्टर की पोस्ट है इसमें एप्टीट्यूड टेस्ट का स्कोर है तीस परसेंटेज और सेकंड स्टेज सीबीटी का सत्तर परसेंटेज। वो कैसे कैलकुलेट करना वो भी इसी वीडियो में बताऊंगा। आगे आप देखेंगे स्टेशन मास्टर पोस्ट में इन दोनों को प्रायोरिटी दी गई है। अब देखिए the priority of various post, जो आपको वरीयता various post in level छः furnished by them in online application. आप कहेंगे पोस्ट प्रेफरेंस का क्या यहाँ पर कंसिडर किया गया है। अब ज़्यादा पोस्ट प्रेफरेंस है आपने सभी लेवल में दी होगी, काफ़ी वैकेंसी थी टोटल छः लेवल में, और छः लेवल में भी अलग अलग पोस्ट थी। ये आप देखेंगे तो टोटल तेरह प्रकार की पोस्ट में आपने वरीयता भरी हो गई। लेकिन फिलहाल जो रिजल्ट जारी किया गया है ना, लेवल छः में जो पोस्ट हैं, दो पोस्ट हैं, इन दो पोस्ट को कंसिडर किया गया है। आपने चाहे लेवल छः की पोस्ट को पहले स्थान पे भरा हो, चाहे आपने लेवल छः की पोस्ट को सबसे निचले पायदान पर भरा हो, लेकिन आपका सिलेक्शन यदि सी बी ए टी का score card plus C B two का स्कोर कार्ड कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स आता है, सिलेक्शन श्योर है। अब आप में से बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं, काफ़ी कैंडिडेट ने कमेंट किया है कि सर मेरा सीबीटी टू में बहुत अच्छा स्कोर था, 90 प्लस का स्कोर था और मेरा साइको भी अच्छा गया है। अब उन्होंने क्या लिखा, अच्छा गया है। अब उनका लिस्ट में नंबर नहीं आया है, लेवल छः स्टेशन मास्टर हो गया, उसमें नंबर नहीं आया है। कारण क्या है, फिलहाल साइको का रिजल्ट इन्होंने नहीं बताया, अलग से साइको का मार्क्स इन्होंने नहीं बताया है कि साइको में आपको पता है क्वालिफाई करना ज़रूरी है। टोटल पा-, पाँच बैटरी में जो आपका टेस्ट हुआ है सभी बैटरी को क्वालिफाई करना अनिवार्य है। अब कोई कैंडिडेट किसी में फेल हो गया होगा तो एक तरीके से लेवल छः में स्टेशन मास्टर की पोस्ट है और लेवल चार में जो एक पोस्ट है सीबीएटी की, दोनों के लिए वो डिसक्वालीफाई हो जाएगा, चाहे उनके पूरे में से पूरे मार्क्स क्यों ना हो सीबीटी टू में। मैं बता रहा हूँ बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे, 120 में से 110, ऐसे मैं मान लेता हूँ एक ऐसा आदर्श कैंडिडेट है 120 में से 120 है और वो क्या किया कि साइको में फेल हो गया, इसका मतलब लेवल छः की पोस्ट में उसका रोल नंबर नहीं देखने को मिलेगा, स्पेशल लेवल छः की स्टेशन मास्टर की पोस्ट में। तो जो कैंडिडेट बोल रहे हैं उनका एक बार इंतज़ार कीजिएगा, आपका रिजल्ट आएगा जब, अ, साइको का, तभी यदि आप किसी में भी फेल हो रहे हो, डिस्क्वालीफाई हो रहे हो, उस केस में आपका नंबर नहीं दिख रहा है, बाकी कितने भी अच्छे खासे मार्क्स क्यों ना हो जाए। तो मैं बात कर रहा था प्रायोरिटी की, जो आपने प्राथमिकता दी है, चाहे लेवल छः की प्राथमिकता आपने दोनों पोस्ट के लास्ट में दी है, लेकिन फिलहाल जो आपका रिजल्ट तैयार किया गया है उसमें आपकी ये दो प्रायोरिटी देखी जाएगी। आपने उनमें से पहले प्रायोरिटी किसको दी है, स्टेशन मास्टर को दी है, कमर्शियल अप्रेंटिस को दी है। मान लेते हैं कि आपने कमर्शियल अप्रेंटिस को दी है और आपके अच्छे खासे मार्क्स आ गए हैं, कमर्शियल अप्रेंटिस की कट ऑफ को आपने क्रॉस कर लिया जो 90 के आसपास कहीं एक, एक सौ एक भी गई है, तब आपका कमर्शियल अप्रेंटिस में नाम आ जाएगा, स्टेशन मास्टर में रोल नंबर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर आपकी प्रायोरिटी है वो कंसीडर कर ली गई है, आपने कमर्शियल अप्रेंटिस भरा है इस केस में। क्योंकि इन्होंने बताया है कि वेरियस पोस्ट इन लेवल छः में जो आपकी प्रायोरिटी है उसी को कंसीडर किया गया है, न कि टोटल पोस्टों की प्रायोरिटी को कंसीडर किया गया है फिलहाल, क्योंकि इन्होंने फिलहाल रिजल्ट ही लेवल छः का निकाला है। और अब आप कहेंगे कि बहुत से कैंडिडेट तो ऐसे होंगे जिन्होंने लेवल छः की पोस्ट की प्रायोरिटी है वो सबसे नीचे दी हो, यानी वो चाहते ही नहीं है लेवल छः की पोस्ट, वो चाहते हैं लेवल फाइव की गुड्स गार्ड वगैरह की पोस्ट चाहते, तो उनका सिलेक्शन कैसे होगा उन गुड्स गार्ड की पोस्ट में? वो तो अभी लेवल छः में ही क्वालिफाई हो जाएंगे, उनका डीवी हो जाएगा, उनका यदि अच्छा खासा मेडिकल गया तो फिर उसी में उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो उनकी Post Priority का क्या हुआ? वाकई में ये सवाल मेरे दिमाग में भी आ रहा है, लेकिन इसका समाधान नहीं मिल पा रहा। जिस प्रकार रेलवे ने रिजल्ट जारी किया है, और पहले भी एक इंटरव्यू में मुजफ्फरनगर के जो चेयरमैन थे उन्होंने भी बताया कि लेवल वाइज रिजल्ट कंसिडर किया जाएगा, लेवल छः के बाद आएगा आपके लेवल पाँच, तो जिनका लेवल छः में नहीं हुआ है वो एक तरीके से, क्योंकि इसीलिए तो इन्होंने लेवल वाइज एग्जाम लिया है, ठीक है।
जो कैंडिडेट लेवल पाँच में एग्जाम दिया होगा तभी तो, ऐसा नहीं कि लेवल छः में एग्जाम दिया पाँच में एग्जाम ही नहीं दिया है, लेवल छः के मार्क्स में लेवल पाँच का उनको थोड़ा ही देंगे। तो पाँच का एग्जाम लिया, तीन का लिया, दो का लिया है, तो जो कैंडिडेट लेवल छः में मेडिकल में बाहर हो गए, मान लेते हैं लेवल छः में मेडिकल में बाहर हो गए, उस केस में उनको नीचे वाले लेवल, लेवल पाँच हो गया, उसमें कंसिडर किया जाएगा। और क्योंकि लेवल पाँच में अलग अलग मेडिकल स्टैंडर्ड होते हैं, फिर उनका देखा जाएगा लेवल पाँच की जो अलग अलग पोस्ट है उनमें उनकी क्या प्रायोरिटी है, लेवल पाँच की पोस्ट में उन्होंने कौन सी पहले प्रायोरिटी दी है वो देखा जाएगा, न कि समग्र प्रायोरिटी को यहाँ पर ध्यान में रखा जा रहा है। क्योंकि रेलवे का राइट्स है, आपको पता होगा 2018 में ग्रुप डी में भी कुछ ऐसा ही हुआ था, रेलवे ने ऐसे ही पोस्ट दे दी थी, यानी जिनके मार्क्स कम उनको अच्छी वाली बड़े उच्च स्तर वाली पोस्ट दे दी थी और जिनके मार्क्स हैं वो ज़्यादा थे वो अभी ट्रैक मेंटेनेंस में काम कर रहे हैं, यानी उनको प्रायोरिटी वाली पोस्ट नहीं दी गई। तो रेलवे के पास ये राइट्स रहता है, वो किसी को कोई भी पोस्ट दे सकता है। तो यहाँ पर रेलवे राइट इस प्रकार मेरे को नज़र आ रहा है कि वो लेवल वाइज आपकी Post Priority को ध्यान में रख रहा है। लेवल आपने जो भी पोस्ट प्रेफरेंस ऑलरेडी दे दी है, फिर वो लेवल वाइज देख रहा है कि उस लेवल की पोस्ट की कौन सी ऊपर है कौन सी नीचे है। जो ऊपर है तो लेवल वाइज वो रिजल्ट निकालेगा, वो उसका रोल नंबर उसी में दे देगा। अब काफ़ी कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिनको ये सौ वाला फॉर्मूला नहीं समझ में आ रहा है, तो साइको वाला तीस परसेंटेज और आपकी सी बी टी टू का सत्तर परसेंटेज। तो इसको समझना बिल्कुल आसान है। आपको यहाँ पर परसेंटेज में चीज़ें लेनी है। जैसे ही आपका रिजल्ट सौ में से जारी किया गया है ना, हालांकि आपकी सी बी टी टू का स्कोर कार्ड एक सौ बीस में से था, एक सौ बीस को आपको फिलहाल सौ में कन्वर्ट करना है। सौ में कन्वर्ट करना एक तरीके से जितने आपके मार्क्स आ रहे हैं उसको परसेंटेज में बदल लीजिएगा। जैसे कि किसी के एक सौ बीस में से साठ मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, तो उनके सौ में से कितने आ रहे होंगे, तो आप कहेंगे सिंपली सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी उनके कितने परसेंटेज बन रहे हैं। परसेंटेज हमेशा सौ पर रहता है ना, तो एक सौ बीस में से साठ मार्क्स आ रहे हैं तो सौ से मल्टीप्लाई किए तो कितने परसेंटेज हुए, यानी फिफ्टी परसेंटेज। अब जो ये फिफ्टी परसेंटेज है इसको लिया जाएगा सत्तर परसेंटेज, यानी फिफ्टी का सत्तर परसेंटेज प्लस साइको में जो भी आपके मार्क्स आते हैं उसको पहले सौ में कन्वर्ट किया जाएगा। एक तरीके से साइको में जो भी आपके मार्क्स आते हैं वो कितने परसेंटेज मार्क्स है वो देखा जाएगा। मान लेते हैं साइको में किसी के अस्सी परसेंटेज मार्क्स आ गए, अब इन अस्सी परसेंटेज का लिया जाएगा तीस परसेंटेज। अब आप समझ पा रहे हो किस प्रकार सत्तर और तीस, अब इन दोनों को ऐड कर लेंगे तब आपके सौ में से जो आपको कट ऑफ देखने को मिल रही है वो नंबर आने वाला है। तो किस प्रकार कैलकुलेट करना है, सिंपली आपके जितने भी सी बी टी टू का स्कोर कार्ड हो रहा है उसको परसेंटेज में बदल लीजिए कि मतलब आपकी कितना परसेंटेज बन रहा है। एक सौ बीस में से किसी के अस्सी नंबर हैं तो सौ में से कितने हैं वो देखना है। अब जो मार्क्स उनके आगे सौ में से, इसी प्रकार आपको परसेंटेज लेना है। सी बी टी टू के बाद जो साइको हुआ था ना, साइको का, तो साइको का परसेंटेज लेना है, साइको के मार्क्स नहीं लेने, परसेंटेज तो सभी को निकालना आते हैं। अब परसेंटेज का परसेंटेज निकालेंगे सत्तर और तीस के रेशियो में, यानी जो कैंडिडेट सी बी टी टू का गए हैं वो सत्तर परसेंटेज निकालेंगे, जितने परसेंटेज उनके मार्क्स आ रहे हैं उनका सत्तर परसेंटेज, और जितना साइको में आ रहा है उसका तीस परसेंटेज निकालेंगे, दोनों को ऐड कर लेंगे और यदि उनके मार्क्स आ रहे हैं कट ऑफ प्लस तो उनका सिलेक्शन है, और बाकायदा यहाँ पर उनका साइको क्लियर होना चाहिए, सभी बैटरीज में क्वालिफाई होना चाहिए, तभी कंसिडर किया जाएगा। और ऐसे भी हो सकता है काफ़ी कैंडिडेट के क्वालिफाई तो हो गया साइको, लेकिन उनके मार्क्स कम थे सी बी टू में और साइको में भी ज़्यादा मार्क्स आए नहीं है। सी बी टू में अच्छे खासे थे, फिर भी साइको में काफ़ी कम मार्क्स, एक तरीके से पासिंग मार्क्स ही आ पाए हैं। तो यदि कट ऑफ से एक दो नंबर ऊपर नीचे कम हो गया तो वो बाहर हो सकते हैं, या फिर साइको डिस्क्वालीफाई हुआ उस केस में वो बाहर हो सकते हैं। अदरवाइज आपके अभी तक मेरे को देखने को लग रहा है, काफ़ी कैंडिडेट के कमेंट वगैरह पड़े हैं कि जो रिजल्ट तैयार किया गया है उसमें पोस्ट प्रेफरेंस के आधार पर आपको बाहर बिल्कुल नहीं किया गया है। ऐसा नहीं है कि जो कैंडिडेट हैं लेवल छः की पोस्ट उन्होंने प्रायोरिटी नीचे दी है तो अभी फिलहाल उनका लिस्ट में नंबर नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेवल छः की प्रायोरिटी पोस्ट कहीं पर भी दी है, उन दो पोस्ट को कंसिडर करते हुए यहाँ पर ये ज़रूर सिलेक्शन आपका करेंगे लेवल छः में। और जो कैंडिडेट लेवल छः में आपका डीवी हो गया या फिर डीवी के बाद मेडिकल होगा, मेडिकल में जो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं लेवल छः की पोस्ट में जो स्टैंडर्ड मेडिकल चाहिए वो नहीं मिल पाता है, तो फिर उनको नेक्स्ट जो लेवल फाइव की पोस्ट है उसको कंसिडर किया जाएगा। लेवल फाइव में उनकी प्रायोरिटी देखी जाएगी, कौन सी प्रायोरिटी है उनको देखते हुए उनका सिलेक्शन होगा। यदि किसी कैंडिडेट के लेवल फाइव क्वालिफाई ही नहीं है तो वो नेक्स्ट नीचे वाले लेवल को देखेंगे, लेवल फोर क्वालिफाई है क्या, लेवल थ्री क्वालिफाई है क्या, लेवल टू क्वालिफाई है क्या। इस प्रकार जहां तक रिजल्ट बना है देखने को आ रहा है। और भी आपके दिमाग में कोई डाउट चल रहा है वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो ये सभी स्टूडेंट ने पहले कमेंट भी भेजे थे, कौन सा ये कौन सी एक एक से ज़्यादा लिस्ट में नंबर आया है किसी का? नहीं, बिल्कुल एक से ज़्यादा नहीं आया है। सीए वाली यदि लिस्ट में आ गया है कमर्शियल अप्रेंटिस की तो फिर स्टेशन मास्टर में उनका बिल्कुल नहीं रहेगा नंबर। और यदि वो सीए में डिसक्वालीफाई हो जाता है आगे मेडिकल वगैरह में तो उस केस में उनको कंसिडर कर लेंगे नेक्स्ट पोस्ट में। और फिर ये काफ़ी कैंडिडेट ने ऐसे मैसेज किए, लग रहा है परफॉर्मेंस के हिसाब से भी रिजल्ट दिया है। बिल्कुल परफॉर्मेंस के हिसाब से, प्रायोरिटी के हिसाब से दिया है, लेकिन उस लेवल की प्रायोरिटी को देखा गया है, न कि ओवरऑल पोस्ट की प्रायोरिटी को देखा गया है। पोस्ट प्रेफरेंस केवल लेवल में काम करेगा, जैसे कोई लड़के का लेवल फाइव में नब्बे मार्क्स हैं और जीजी का कट ऑफ पचासी का, बिल्कुल लेवल में यहाँ पर प्रेफरेंस काम की जा रही है, न कि ओवरऑल प्रेफरेंस। ये क्लियर हो गया है। अगर पोस्ट प्रेफरेंस के हिसाब से रिजल्ट होता तो गुवाहाटी का रिजल्ट ना आता अभी, बिल्कुल चाहिए, क्योंकि गुवाहाटी का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है लेवल टू थ्री फाइव का। टाइपिंग तो अभी हो रही है। तो यदि ऐसे मान लेते कि सभी को पोस्ट प्रेफरेंस है, एक साथ समग्र पोस्टों की देखी गई है, ऐसा नहीं है क्योंकि गुवाहाटी का अभी तक तो टाइपिंग नहीं हुआ तो उस पोस्ट की कैसे देख सकते हैं, मतलब लेवल वाइज प्रेफरेंस देखी गई है। पोस्ट प्रेफरेंस के आधार पर रिजल्ट नहीं है। मेरा एक फ्रेंड है, उसका फर्स्ट प्रेफरेंस जीजी है गुड्स गार्ड, लेकिन एसएम वाले लिस्ट में उसका रोल नंबर बिल्कुल आएगा, क्योंकि यहाँ पर लेवल छः की अलग से पोस्ट प्रेफरेंस देखी है। जीजी उनका पहली प्रायोरिटी पर क्यों ना हो, लेकिन लेवल छः को पहले ये कंसिडर कर रहे हैं। इस प्रकार रिजल्ट देना काफ़ी कॉम्प्लेक्स रहता है, इसलिए ये प्रक्रिया अपनाई गई है। बाकी ये भी अपना सकते थे मेरे अकॉर्डिंग कि पहले तो सभी कैंडिडेट का डीवी करा देते, जितनी पोस्ट थी उस इतनी पोस्ट थी उतने कैंडिडेट क्वालिफाई करते।
सभी का डीबी कराते, सभी का मेडिकल कराते, उसके बाद उनकी पोस्ट प्रेफरेंस थी उनके अकॉर्डिंग अलॉट कर देते। ये भी एक सीधी सादी प्रक्रिया हो सकती थी, लेकिन ये चाहते हैं कि जो टॉपर कैंडिडेट हैं उनको टॉप वाला लेवल मिले एक तरीके से। सर जिसके प्रेफरेंस में स्टेशन मास्टर बाद में था उसका इसमें नहीं दिए। फॉर एग्जांपल मेरे लेवल फाइव में बानवे हैं और एसएम में भी चौरासी मार्क्स थे और साइको बढ़िया हुआ, बट लिस्ट में रोल नंबर नहीं है। कारण क्या है, साइको इनके अकॉर्डिंग बढ़िया हुआ है, सभी कैंडिडेट को तो अपना अच्छा ही लगता है पेपर, लेकिन रिजल्ट आएगा तभी पता चलेगा उनका साइको में वाकई में सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। मेरी एसएम की प्रेफरेंस लास्ट थी, स्टेशन मास्टर की लास्ट प्रेफरेंस थी, मेरे सी बी टू में पचासी मार्क्स थे, कट ऑफ चौंसठ गई है, सी बी ए टी भी अच्छा गया, फिर भी लिस्ट में नंबर्स नहीं हैं। तो एसएम की प्रेफरेंस लास्ट थी, इसका मतलब ये नहीं कि आपका प्रेफरेंस कहीं पर भी हो, ये ज़रूर लेवल छः की आपकी पोस्टों को देख लेंगे और सिलेक्शन हो जाएगा। इनका भी यही सीन है कि सी बी ए टी ये अच्छे बता रहे, लेकिन गया कैसा है वो रिजल्ट पर ही क्लियर हो पाएगा सारी चीज़ें। अब बहुत से रिजल्ट आएगा तभी ये चीज़ क्लियर होगी, बता दिया है। और नेक्स्ट, आदरणीय गुरुजी एक मित्र के लेवल छः में कट ऑफ से सत्ताईस नंबर ज़्यादा था, लेवल छः में कट ऑफ से सत्ताईस नंबर, उसका लेवल छः में हो गया, बिल्कुल इनका C B A T clear हुआ होगा तभी तो। और लेवल फाइव में कट ऑफ से अट्ठारह नंबर ज़्यादा है और लेवल टू में इक्कीस नंबर ज़्यादा है और टाइपिंग भी बहुत अच्छी हुई है। और फर्स्ट प्रेफरेंस स्टेशन मास्टर नहीं है, स्टेशन मास्टर प्रेफरेंस सबसे लास्ट दस नंबर पर दे दी है। तो अब उसका क्या होगा, अब उसका तो लेवल छः में हो गया भाई। मेरे अकॉर्डिंग यदि उनका मेडिकल क्लियर हो गया तो लेवल छः की पोस्ट उनकी दे ही दी जाएगी, क्योंकि रिजल्ट में जो आया है मेंशन है कि लेवल छः की पोस्ट का ये डीबी हो रहा है, तो लेवल छः की पोस्ट क्यों न दी जाएगी उनको, बिल्कुल दी जाएगी। अब उन पोस्ट को प्रेफरेंस नहीं देखा जाएगा, ओवरऑल प्रेफरेंस में से इन्होंने लेवल वाइज प्रेफरेंस को देख लिया है, उस लेवल में कितनी पोस्ट थी उनकी प्रायोरिटी को उन्होंने देखा है। सर पोस्ट प्रेफरेंस कहाँ गया, sir post preference level five थी, स्टेशन मास्टर में नेम आ गया है। भाई कहीं पर भी पोस्ट प्रेफरेंस किसी की भी हो वो लेवल वाइज ले रहे हैं। पोस्ट प्रायोरिटी ओनली लेवल छः की पोस्ट की ही देखी है, बिल्कुल इन्होंने लेवल छः की देखी है। अगर इनमें कोई मेडिकल में फेल हो जाता तो शायद और लेवल में नंबर पड़ जाए, लेकिन डीबी और मेडिकल के लिए नहीं बुलाया जाएगा। हाँ बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि जिनका डीबी हो गया है, मेडिकल हो गया है और फिर मेडिकल में वो किसी स्टैंडर्ड मेडिकल को क्लियर न कर पाए, बी को, ए को, सी मेडिकल स्टैंडर्ड आ जाए तो दोबारा मेडिकल थोड़े ही, क्योंकि एक बार मेडिकल हो चुका वो रेलवे ने लिया है, बाद में डायरेक्टली उनको देख लेंगे। अब ये सभी कट ऑफ जैसे ही अदर आरआरबी की आती है तो मैं यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। आपके दिमाग में कोई भी सवाल है वो आप कमेंट सेक्शन में बताना, और जो कैंडिडेट मॉक टेस्ट लेना चाहते हैं अभी आज लास्ट डे है, TTGK coupon code use कर लेना टेस्ट बुक में। Bye bye.